हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल रीड एंड Teller में। रीड एंड Teller एक स्टोरी टेलर चैनल है जिसमें हम stories के बारे में बताएंगे rich family और middle class family की, कि rich family रिच कैसे बनती जा रही है और middle class family मिडिल में ही क्यों रह जा रही है। हमारी इस पार्ट में पहला जो story है वो एक चूहा दौड़ के बारे में, कि हम middle क्लास के लोग एक चूहे की दौड़ से दौड़ रहे हैं और दौड़ते दौड़ते आखिर में अपनी रिटायरमेंट पे क्या पाते हैं, अपना जीरो बैलेंस। और rich family इस तरीके से दौड़ती है कि वो दौड़ते दौड़ते अपने हर एक स्टेप को कन्वर्ट करती है रिचनेस में, और आखिर में अमाउंट में क्या पाती है, एक मोर देन अमाउंट रिटायरमेंट के टाइम पे, ताकि वो अपने जीवन को अच्छे तरीके से व्यतीत करते हैं। तो चूहा दौड़ एक कहानी है एक family की, middle class family की। तो इस family में जो है एक मदर है, एक फादर है, एक बच्चा है और ग्रैंडफादर है और ग्रैंड सन मदर है। तो सभी लोग आपस में मिलजुल के रहते हैं, एक ही परिवार में रहते हैं। बच्चा स्कूल जाता है, मम्मी पापा अपनी अपनी जॉब पे जाते हैं। पापा उसके मैनेजर है किसी कंपनी में और मम्मी भी उसकी मैनेजर है किसी अच्छी कंपनी में। तो एक सरकारी नौकरी में है मम्मी उसकी और उसके पापा एक प्राइवेट एमएनसी कंपनी में। बच्चे स्कूल जाते जाते एक दिन स्कूल से घर आता है और घर आने के बाद अपनी मम्मी को बोलता है कि मम्मी मैं कल से स्कूल नहीं जाऊंगा। तो मम्मी ये बात सुन के अचंभे में रह जाती है कि बच्चा कल से स्कूल क्यों नहीं जाएगा। अब मम्मी पूछती है उससे कि क्या हुआ बेटा, क्या कोई प्रॉब्लम है स्कूल में, किसी टीचर ने, किसी प्रिंसिपल ने या किसी बच्चे ने आपको कुछ कहा है? तो बच्चा कहता है नहीं मम्मी, नहीं तो ना ही तो मुझे कोई टीचर से प्रॉब्लम है, ना किसी प्रिंसिपल से प्रॉब्लम है, ना किसी बच्चे ने मुझे कुछ कहा है, मैं स्कूल नहीं जाऊंगा बस कल। तो मम्मी पूछती है क्यों नहीं जाओगे बेटा स्कूल? तो बच्चा कहता है, जवाब देता है कि मम्मी जो हम शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं स्कूल में, जो आपने शिक्षा प्राप्त की है, जब आप कंपनी में जॉब कर रहे हो तो क्या वो शिक्षा आपके काम आ रही है? क्या आपने उस शिक्षा को कहीं अपनी जॉब में अप्लाई किया है? तो मम्मी ये बात सुन के अचंभे में रह जाती है कि बच्चे ने जो बात कही है वो एक आश्चर्यजनक बात थी कि बच्चे ने बात तो एक ऐसी कह दी जिसका आंसर, जिसका उत्तर भी उसकी मम्मी के पास नहीं था उस टाइम पे। तो उसकी मम्मी उसको बोल देती है कि मैं इसका आंसर आपको बाद में दूंगी। अब शाम को उसके पापा आते हैं कंपनी से, तो वो उसके पापा के साथ में डिस्कशन करती है। डिस्कशन करने के बाद दोनों के पास ही कोई जवाब नहीं होता उसकी बात का। अब बच्चा सोचता है कि हम एक अच्छी एनवायरनमेंट में रहते हैं, रिच फैमिलियों के बीच में रहते हैं, लेकिन फिर भी हम middle class family की लाइफ ही जी रहे हैं।
अब उसके मम्मी पापा भी इस बात को सोचते हैं कि हम जब रिच फैमिलियों के बीच में रह रहे हैं तो हम रिच क्यों नहीं बन पा रहे और क्यों हम एक middle class family में ही रह जा रहे हैं। तो उसकी मम्मी उसको मोटिवेट करके स्कूल भेज देती है नेक्स्ट डे और कुछ टाइम बीतता है, कुछ समय बीतने के बाद क्या होता है कि कुछ इन्वेस्टर्स और कुछ बिजनेसमैन उसके पापा के ऑफिस में आते हैं। तो वो सभी अपने अपने तर्क दे, देते हैं, सभी अपने अपने जो बैंकर्स हैं, इन्वेस्टर्स हैं और जो बिजनेसमैन हैं, वो अपने अपने तरीके, अपने अपने प्रोजेक्ट्स को डिस्कस डिस्कशन करते हैं उसके पापा के साथ में। तो उसके पापा को बात समझ आने लगती है कि अमीर लोग कैसे अमीर बन रहे हैं और हम middle class वाले लोग क्यों मिडिल में ही रह जा रहे हैं। अब वो अपनी वाइफ के साथ में, उसकी बच्चे की मम्मी के साथ में डिस्कशन करता है इस बात के बारे में। तो उसकी मम्मी इस बारे में, इस विषय में सोचती है कि जो बिजनेसमैन आए हुए हैं उन्होंने तर्क तो सही दिए हैं। तो कुछ समय बाद दोबारा वो बिजनेसमैन आते हैं, दोबारा इन्वेस्टर्स और बैंकर्स आते हैं। तो उसके पापा उसकी मम्मी को कॉल करते हैं कि जो बात हमने डिस्कशन की थी रिच बनने के लिए, कुछ अलग करने के लिए, कुछ नया तरीका अपनाने के लिए, तो शायद ये जो बिजनेसमैन है, ये जो बैंकर्स हैं, ये हमें तरीके सिखा सकते हैं कि हमें कैसे रिच बना जा सकता है। तो ये बात उसकी मम्मी को समझ आ जाती है, उसके पापा को भी समझ आने लगती है। अब बात जो ये विषय है, ये विषय कहाँ से उत्पन्न हुआ? ये दो विषयों में उत्पन्न हुआ, दो चीज़ों से उत्पन्न हुआ कि उन्हें याद आई पहली बातें जो उनके उस उनके मम्मी पापा ने उन्हें सिखाई थी और वही आदत जो उनके मम्मी पापा की आदत थी, ठीक है, आदत ये थी कि आपको एक अच्छी ग्रेडिंग लानी है, आपको अच्छे नंबर प्राप्त करने हैं, आपको अच्छे स्कूल कॉलेजेस में जाना है और एक अच्छी नौकरी प्राप्त कर लेनी है ताकि आपका जीवन भी व्यतीत हो जाए, हमारा जीवन भी व्यतीत हो जाए। अब यही बात दोनों में डिफरेंस आ जाता है, दोनों के विषय अलग अलग हो जाते हैं। बिजनेसमैन एक अलग तरीके का तर्क उन्हें देता है, उनके जो पहले से जो पीढ़ियाँ चलती आ रही थी वो तर्क अलग देती है। बिजनेसमैन हमेशा बिजनेस छापने के बारे में और पैसा छापने के बारे में बात कर रहा था उनके सामने, और जो उनके पहली जो आदतें जो चलती आ रही थी वो उनको कमाई के बारे में बता रही थी कि आपको कमाना कैसे है। पैसा छापना और कमाना दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस आ गया। अब दोनों को सोचने पे मजबूर कर दिया दोनों विषयों ने, और दोनों विषयों पे वो दोनों सोचने लगे। तो वो एक मीटिंग कंडक्ट करते हैं उन बिजनेसमैन के साथ में। अब वो अपने अपने तरीके, जो पहले से उनकी आदतें, जो तरीके उनको बताए गए थे वो बिल्कुल डिफरेंट थे, और जो अब नए तरीके बिजनेसमैन उनके सामने लेके आया था वो बिल्कुल एक डिफरेंट तरीका था।
बात शुरू होती है यहाँ से कि जब हम एक अच्छी नौकरी कर लेते हैं, एक अच्छी नौकरी पे सेटल हो जाते हैं, तो हमें कई तरह के लोग मिलते हैं, कपल्स भी मिलते हैं, ठीक है, हम भी किसी के साथ में अटैच्ड हो जाते हैं, हम उससे शादी भी कर लेते हैं। तो क्या है कि अपने बच्चे को हर माँ बाप चाहते हैं कि हम एक अच्छा जीवन व्यतीत कराएँ। ये माँ बाप की भी गलती नहीं है, माँ बाप भी उस चीज़ में सही है, क्योंकि वो भी अपने बच्चों को सिक्योर करना चाहते हैं, क्योंकि वो भी परेशान रहते हैं अपने बच्चों से, बच्चों की तरफ से। तो अब यही छोटे से एक बच्चे ने बात कही थी कि हमारी वो शिक्षा जो हम प्राप्त कर रहे हैं वो हमारे काम ही नहीं आ रही, तो मैं उस पढ़ाई को करूँगा क्या। अब उसके मम्मी ने उस बात पे सोच विचार किया, उसकी मम्मी और पापा उन तरीकों को खोजने लगे कि कैसे उनको रिच बना जाए। अब रिच बनने की कहानी कहाँ से स्टार्ट होती है इसमें? रिच बनने की कहानी यहाँ से स्टार्ट होती है कि जब वो अपनी पिछली लाइफ पे, पहले जीवन पे जाते हैं कि जब स्टार्टिंग में उन्होंने शादी की, ठीक है, दोनों ने अपने अपनी कमाई की, कमाई करने के बाद उन्होंने एक गाड़ी गाड़ी ली, एक गाड़ी लेने, गाड़ी जो ली है वो ईएमआई पे ली है, अब उसका खर्चा हो गया। अब बच्चा हुआ था उनका, तो उनको बच्चा जब बड़ा होने लगा, एक अच्छे स्कूल में भेजना है, एक अच्छे इन्वायरमेंट में उसको रखना है, तो हाई क्लास सोसाइटी में उन्हें जाना पड़ेगा ताकि वो वहाँ के तौर तरीके उनका बच्चा भी सीख सके। तौर तरीके सीखने के लिए उन्होंने एक बड़ा घर ले लिया, वो भी ईएमआई पे ले लिया। अब दो कर्जे उनके पास में हो गए। अब जितनी दोनों की सैलरी आती थी वो खर्चे, कुछ खर्चे उसमें ईएमआई में जाने लगे और कुछ खर्चे उनके family के जो खर्च थे वो करने लगे। अब उन family के खर्चा जब पूरा नहीं हो पा रहा तो उन्होंने सोचा हम क्रेडिट कार्ड ले लेते हैं ताकि हम थोड़ी एक सहूलियत मिल जाए अपने खर्चे करने में। अब खर्चे करने के लिए उन्होंने एक क्रेडिट कार्ड भी ले लिया। अब उनके पास में तीन कर्ज हो गए, एक गाड़ी का कर्ज, एक घर का कर्ज और एक क्रेडिट कार्ड का कर्ज। तीनों कर्जे जब उनके पास हो गए तो उनकी जो सैलरीज थी टोटल, वो टोटल सैलरीज उनके अपने कर्जे पूरे करने में जाने लगी। अब जब कर्ज पूरे करने में जाने में लगी तो उनको समझ आने लगी कि rich family कैसे काम करती है और हम middle class के लोग, मिडिल family जो है वो मिडिल में ही क्यों रह जाते हैं। यही बात है, rich family हमेशा अपने खर्चों को कम करती है और अपने पैसे को इन्वेस्ट ऐसी जगह करती है कि वो और रिच बन जाए उससे आने वाले टाइम में। और middle class के family के लोग क्या करते हैं कि हमारे पास में दस रुपये आ गए तो उनको एक रुपये में कन्वर्ट कर लेते हैं और rich family एक रुपया कमा के उसको दस रुपये में कन्वर्ट कर लेती है। दोनों के विषय अलग है, दोनों के तर्क अलग है। तो इस कहानी में यही है कि एक रुपये से दस रुपये पे एक इंसान पहुँच रहा है, एक इंसान दस रुपये से एक रुपये पे पहुँच रहा है। दोनों की सीढ़ियाँ अलग है, लेकिन एक चढ़ रहा है तो एक उतरने की कोशिश कर रहा है।
दोनों में बहुत डिफरेंस है। तो इस कहानी के माध्यम से उस बच्चे ने जब बात कही और वो बिजनेसमैन और इन्वेस्टर्स उनको मिले तो उनको समझ आई, वो कला समझ आई कि हमें अपने बच्चों को वो तरीके भी सिखाने पड़ेंगे जो तरीके उनको रिच बनाने में उनकी मदद करे, उनको गाइड करे। तो उन तरीकों को अपने बच्चों को सिखाने से पहले हमें खुद से सीखना होगा कि हम अपने बच्चों को जो तरीके सिखा रहे हैं, क्या हम उसमें परिपूर्ण हैं, क्या हम पूर्णता से उसमें समझ है हमारे पास में। तो पहले हमें सीखना होगा, उसके बाद में हम अपने बच्चों को सिखा सकते हैं। तो इस कहानी से यही है, यही दर्शाया गया है कि आप rich family रिच कैसे बन रही है और पुअर जो middle class family है वो मिडिल में ही क्यों रह जा रही है। क्योंकि रिच इंसान हमेशा बिजनेस के बारे में सोचता है, अपने पैसे को एक रुपया इन्वेस्ट करके वो दस रुपये कमाने में सोचता है और middle class family दस रुपये कमा के एक रुपये पे कैसे आ जाए, अपनी ज़रूरतों को पूरा करके उस चीज़ में इन्वेस्ट करती है, अपना टाइम भी इन्वेस्ट करती है और अपने पैसा भी इन्वेस्ट करती है। इस कहानी में ये कोई नहीं बात कही जा रही है कि आपको स्कूल नहीं जाना है, किसी बच्चे को स्कूल नहीं भेजना है, शिक्षा प्राप्त नहीं करनी है। स्कूल जाना है, शिक्षा भी प्राप्त करनी है, अच्छी ग्रेडिंग और अच्छे मार्क्स भी लेके आनी है, लेकिन उसी शिक्षा के साथ में एक दूसरी शिक्षा है फाइनेंशियल एक्टिविटी की, जिस फाइनेंशियल एक्टिविटी के बारे में हमें सीखना है कि हमें रिच इंसान कैसे बनना है। और आने वाली stories में हम आपको छह सबक सिखाएंगे कि अमीर लोग अमीर कैसे बन रहे हैं। अमीर लोग हमारे पास में सबक हैं कि अमीर लोग हमेशा पैसा कमाने के लिए काम नहीं करते, वो हमेशा सीखने के लिए काम करते हैं। अमीर लोग हमेशा पैसे का आविष्कार करते हैं। अमीर लोग टैक्सेशन और कॉरपोरेशंस को समझने में टाइम इन्वेस्ट करते हैं। अमीर लोग हमेशा अपने खर्चों को कम करके अपने पैसे को डबल कैसे करते हैं वो सीखते हैं और उनके पेरेंट्स भी वही सीखते हैं और वो अपने बच्चों को भी वही सिखाते हैं। तो इन story में यही दर्शाया गया है। आने वाली stories में हम आपको कुछ सबक सिखाएंगे जिस तरीके से आप rich family से रिच बन सकते हो और मिडिल family भी रिच बन सकती है, कैसे कैसे वो इन्वेस्ट कर सकती है। तो आप सभी का धन्यवाद इस stories को सुनने के लिए। हमारे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि और लोग भी इन चीज़ों को सुन सके और वो मोटिवेट हो सके कुछ करने के लिए। क्योंकि एक ही काम हमारा जरिया नहीं है हमें रिच बनाने के लिए, हमें ऐसे काम करने होंगे जो हमें आर से रिच पर ले जाए और रिच से और रिच बना दिया जाए। तो आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं अपनी अगली story में कुछ सबक लेकर, ताकि आप भी सीख सके और अपने आने वाली जनरेशन को भी सिखा सके। धन्यवाद।